नमस्कार, panchkosha healing में आपका स्वागत है। मैं हूं संगीता बावने श्रीनाथ, मैं हूं एक योगा थेरेपी, साथ ही साथ एक यौगिक डाइटिशियन भी। आज के वीडियो में मैं बात करूंगी ब्रीदिंग के साइंस के बारे में। प्राणमय कोश के विकास के लिए ब्रीदिंग के पैटर्न को सुधारना ज़रूरी होता है। जितना ज़्यादा ध्यान हम अपने श्वास को बेहतर बनाने में लगाएंगे, उतना ही हमारा प्राणमय कोश बेहतर बनता जाएगा। जब हम अपने शरीर में होने वाली क्रियाओं को गहराई से समझ लें कि कोई क्रिया कब, कैसे और किस तरह काम करती है, तो उस शारीरिक क्रिया के प्रति हम ज़्यादा जागरूक हो जाते हैं। अगर हमें ब्रीदिंग को बेहतर ढंग से समझना है तो सबसे पहले ज़रूरी है कि ब्रीदिंग के साइंटिफिक कॉन्सेप्ट के बारे में समझना। इस वीडियो में मैं जो कवर करूँगी वो है ब्रीदिंग क्या है, अपने लंग्स की छोटी सी एनाटॉमी के बारे में हम जानेंगे, हमारे लंग्स में से ऑक्सीजन हमारे सेल तक पहुंचने पर सेल में क्या होता है और सेल में एनर्जी कैसे प्रोड्यूस होती है। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। श्वास क्या होता है? तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ब्रीदिंग क्या होती है। साधारण इंसान श्वास के बारे में केवल इतना ही जानता है, श्वास लेना और छोड़ना, यही श्वास होता है। अगर हम साइंस के आधार पर बात करें तो ब्रीदिंग एक मैकेनिकल प्रोसेस होता है जिसमें हमें श्वास को लेने व छोड़ने के लिए खुद से कोई एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते। शरीर में ब्रीदिंग का जो प्रोसेस होता है वो नेचुरल तरीके से होता है। लंग्स अपने आप एयर को अंदर लेते हैं और अपने आप एयर को बाहर छोड़ते हैं। प्रत्येक श्वास यानी कि ब्रीदिंग के दो फेस होते हैं, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। इनहेलेशन जिसमें हम श्वास को अंदर की तरफ लेते हैं, इसमें हम बाहर की फ्रेश एयर को अंदर की तरफ लेते हैं जिसे हम ऑक्सीजन कहते हैं। एक्सहेलेशन जिसमें हम श्वास को बाहर की तरफ छोड़ते हैं, इसमें हम शरीर के अंदर यूज़ की हुई एयर को बाहर छोड़ते हैं जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि जब हम इनहेलेशन करते हैं अर्थात श्वास को अंदर की तरफ भरते हैं, जो हमारी थोरेसिक कैविटी होती है वो एक्सपेंड हो जाती है। आम भाषा में कहें तो हमारे फेफड़े फूल जाते हैं। थोरेसिक कैविटी एक्सपेंड होने से हमारे जो इंटरकॉस्टल मसल्स होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट में आ जाती हैं। इसी की वजह से हमारा जो डायफ्राम होता है वो नीचे की ओर फैल जाता है।
वहीं हम एक्सहेलेशन में जब हम सांस छोड़ते हैं तो हमारी थोरेसिक कैविटी जो होती है उसका साइज़ रिड्यूस हो जाता है। आम भाषा में कहें तो फेफड़े खाली हो जाते हैं। इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स हो जाती है, साथ में डायफ्राम भी रिलैक्स हो जाता है। एक्सहेलेशन में डायफ्राम की फ्रेनिक मसल, इंटरकॉस्टल मसल और एब्डोमिनल मसल्स, ये तीनों मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। तो चलिए अब हम अपने लंग्स के एनाटॉमी को यहाँ पर ब्रीफ में समझ लेते हैं। हमारे लंग्स के दो पार्ट होते हैं, राइट लंग और लेफ्ट लंग। हमारा जो लेफ्ट लंग होता है वो हमारे राइट लंग से एक इंच छोटा होता है। सबसे पहले हमारा जो श्वास होता है वो हमारे नाक से एंटर करता हुआ हमारे फेरिंग्स में जाता है और वहाँ से ये गुजरता हुआ हमारे लेरिंग्स में जाता है। लेरिंग्स जिसे हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। फिर वहाँ से ये श्वास हमारे ट्रैकिया में एंटर करता है। यहाँ से ट्रैकिया दो भागों में डिवाइड हो जाता है, लेफ्ट लंग और राइट लंग में। ये दो भाग ब्रोंकस कहलाते हैं। ये पेड़ की मोटे-मोटे ब्रांचेस की तरह होते हैं और यही ब्रांचेस और पतली-पतली ब्रांचेस में डिवाइड हो जाते हैं, जिसे हम ब्रोंकाइल्स कहते हैं। हर ब्रोंकाइल्स के एंड में छोटे-छोटे एयर सैक होते हैं, जिसे हम एल्वियोली कहते हैं। ये दिखने में छोटे-छोटे गुब्बारों की तरह दिखते हैं। ये हर ब्रोंकाइल्स में अंगूर के गुच्छों की तरह चिपके होते हैं। हमारे लंग्स में 600 मिलियंस एल्वियोली होती हैं और इन्हीं एल्वियोली में गैस एक्सचेंजेस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का। इन एल्वियोली के ऊपर ब्लड की कैपिलरीज होती हैं। ये ब्लड कैपिलरीज दो तरह की होती हैं, रेड कलर और ब्लू कलर की। एक्चुअल में एनाटॉमी की स्टडी में इन कैपिलरीज को समझने के लिए इनको रेड और ब्लू कलर से मेंशन किया जाता है। एक्चुअल में इन कैपिलरीज का रंग अलग होता है। जो रेड कलर की ब्लड कैपिलरीज होती हैं वो एल्वियोली से ऑक्सीजन को सेल तक पहुंचाती हैं और वहीं ब्लू कलर की ब्लड कैपिलरीज सेल में से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर एल्वियोली तक पहुंचाती है और एक्सहेलेशन के ज़रिए हम सारी कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देते हैं। इस पूरे प्रोसेस को हम रेस्पिरेशन साइकिल कहते हैं। एरोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है? सेल हमारे शरीर की सबसे छोटी यूनिट होती है। हमारे शरीर में करोड़ों सेल होती हैं। इन्हीं सेल से मिलकर हमारे पूरे शरीर का निर्माण होता है। क्या आपको पता है, हमारी हर एक सेल भी ब्रीथ करती है, यानी कि श्वास लेती है। जी हाँ, हमारी हर सेल सांस लेती है। हर सेल ऑक्सीजन को लेती है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ती है। इस पूरी प्रक्रिया को एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। ये रेस्पिरेशन हमारी सभी सेल में होता है। हर सेल में एरोबिक रेस्पिरेशन इसलिए होता है ताकि हर सेल एनर्जी को प्रोड्यूस कर सके। तो आइए एरोबिक रेस्पिरेशन के साइंस को भी हम यहाँ पर समझ लेते हैं, कैसे एरोबिक रेस्पिरेशन के ज़रिए हमारे सेल में एनर्जी प्रोड्यूस होती है।
हमारे लंग्स के एल्वियोली में गैस एक्सचेंजेस होते हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का। जो हम श्वास लेते हैं वो हमारे एल्वियोली सैक तक पहुंचती है। इन एल्वियोली के ऊपर रेड और ब्लू कलर की ब्लड कैपिलरीज होती हैं। ये रेड कलर की ब्लड कैपिलरीज एल्वियोली से ऑक्सीजन को लेकर हार्ट तक पहुंचाती है और हार्ट वहां से पूरे शरीर के सेल में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। इन ब्लड कैपिलरीज के थ्रू हार्ट पूरे सेल में ऑक्सीजन की सप्लाई करता है। हर सेल में ग्लूकोज होता है। हम जो भी खाते हैं हमारा शरीर उसे ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। ये ग्लूकोज हमारे सेल में तब तक रहता है जब तक उसे ऑक्सीजन का संपर्क नहीं मिलता। जब ये ग्लूकोज ऑक्सीजन के संपर्क में आता है, यानी यहाँ पर जब ब्लड कैपिलरीज के थ्रू ऑक्सीजन सेल में आती है, तो इन दोनों का रिएक्शन होता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन का। ग्लूकोज और ऑक्सीजन के रिएक्शन से सेल में तीन चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं। पहली एटीपी, जिसे हम एनर्जी कहते हैं, दूसरा वाटर, जिसे हम पानी कहते हैं, और तीसरा CO2, जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। सेल में प्रोड्यूस हुई एनर्जी को शरीर को ज़रूरत होती है तो शरीर इसे एनर्जी को यूज़ कर लेता है। वहीं कार्बन डाइऑक्साइड एक हार्मफुल गैस होती है, सेल को उसकी ज़रूरत नहीं होती। ब्लू कलर की ब्लड कैपिलरीज सेल में से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर हार्ट तक पहुंचाती है और हार्ट वहां से कार्बन डाइऑक्साइड को ब्लड कैपिलरीज के जरिए एल्वियोली तक पहुंचा देता है और एक्सहेलेशन के जरिए एल्वियोली कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देती है। तो इस पूरे प्रोसेस को हम एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। तो अब तक आपने जाना कि श्वास एक मैकेनिकल प्रोसेस होता है और ये श्वास हमारे नाक से गुजरता हुआ हमारे फेफड़ों के अंत में एल्वियोली सैक तक पहुंचता है। एल्वियोली जहां पर गैसेस का एक्सचेंजेस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का। एल्वियोली के ऊपर रेड और ब्लू कलर की ब्लड कैपिलरीज होती हैं। ये कैपिलरीज ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को सेल तक लाती और ले जाती हैं और हमारे शरीर के प्रत्येक सेल में एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, जिसके ज़रिए हमारे सेल में ऊर्जा का निर्माण होता है और यही ऊर्जा या एनर्जी हमारे पूरे शरीर के हर कार्यों के लिए ज़रूरी होती है। तो अब आप जान गए होंगे कि श्वास को सही ढंग से लेने से हमारे शरीर में एनर्जी लेवल बढ़ते हैं। ये एनर्जी लेवल तभी बढ़ सकते हैं जब आप अपनी ब्रीदिंग के पैटर्न को सुधार सकेंगे। जब आप प्राणायाम व लंबे गहरे श्वास का नियमित रूप से अभ्यास करेंगे, तभी आप अपने शरीर में और अपने लंग्स में ऑक्सीजन की कैपेसिटी को बढ़ा सकेंगे। एक साधारण मनुष्य जो प्राणायाम व लंबे गहरे श्वास का नियमित अभ्यास नहीं करता है, वो अपने लंग्स का केवल 30 से 40 प्रतिशत हिस्सा ही यूज़ कर पाता है। बाकी का 60 से 70 प्रतिशत लंग्स का हिस्सा वो यूज़ ही नहीं कर पाता है। कारण श्वास का अभ्यास न होने के कारण। जितना लंबा गहरा आपका श्वास होगा, उतना ज़्यादा ऑक्सीजन आपके फेफड़ों तक पहुंचेगी और उतनी ही ज़्यादा ऑक्सीजन आपके प्रत्येक सेल तक पहुंचेगी।
हमारे इतने बड़े शरीर को दिन रात चलाने के लिए हमें एनर्जी सर्कुलेशन की ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन हमारा श्वास लेने का साधारण तरीका हमारे लंग्स के कुछ ही एल्वियोली में ऑक्सीजन को पहुंचा पाता है, जिसके कारण हमारे कुछ सेल तक ही ऑक्सीजन पहुंच पाती है, जिससे हमारे शरीर में एनर्जी का सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है और वहीं हम कभी-कभार लो ऑफ एनर्जी की कमी भी महसूस करते रहते हैं। अगर हम अपने श्वास को प्राणायाम व लंबे गहरे श्वास के अभ्यास के द्वारा बेहतर बना लेते हैं तो हमारे लंग्स में सभी एल्वियोली में ऑक्सीजन की सप्लाई ज़्यादा होने लगेगी और वहीं ऑक्सीजन हमारे सेल में जाकर ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर सकेगा। तो अपने शरीर की समस्त क्रियाओं को आप सुचारू रूप से चलाना चाहते हैं और आप हमेशा ऊर्जावान बने रहना चाहते हैं तो प्राणायाम व लंबे गहरे श्वास द्वारा अपने लंग्स को मजबूत बनाइए और प्राणायाम व लंबे गहरे श्वास का नियमित अभ्यास करें। इसलिए हमारे ऋषि मुनियों व योग ग्रंथों में श्वास पर ज़्यादा ध्यान देने की बात कही गई है। योग का चौथा अंग प्राणायाम है। प्राणायाम इसी विज्ञान पर आधारित है कि श्वास को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कैसे बनाया जाए। वैसे कहा भी गया है, जिस व्यक्ति का श्वास जितना लंबा उसकी आयु व उसका स्वास्थ्य भी लंबे काल तक टिका रहता है और जिस व्यक्ति का श्वास जितना छोटा उसकी आयु भी उतनी छोटी होती है। उम्मीद करती हूँ आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।